ये बरकत वाली संसद नहीं है, ये तबाह करने वाली संसद है। नरेंद्र मोदी को इस देश का प्रधानमंत्री नहीं मानता।
The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, The Live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। भारतीय जनता पार्टी से हर कोई त्रस्त है, कहीं साधु संत त्रस्त हैं तो कहीं आम लोग त्रस्त हैं। हर जगह त्राईमाम त्राईमाम करके भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं बनने दी जा रही है। आप दो राज्यों के चुनाव में देख चुके हैं, आपने हिमाचल प्रदेश देखा, आपने कर्नाटक देखा, दोनों जगह भारतीय जनता पार्टी करारी हार मिली है। अब लोगों ने प्रधानमंत्री जी के कृत्य पर सवाल उठाने शुरू कर दिए हैं। वो साधु संत जो कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी का समर्थन करते हैं, भारतीय जनता पार्टी को वोट देते हैं, भारतीय जनता पार्टी के लिए प्रचार करते हैं, आज वही साधु संत नाराज दिखाई दे रहे हैं। और नाराजगी इस कदर है कि वो अपना मुंडन कराकर श्राद्ध करने तक की बात कर रहे हैं और प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री ना मानने की बात कह रहे हैं और कह रहे हैं प्रधानमंत्री के राज में देश में किस तरीके से भ्रष्टाचार, गरीबी, महंगाई, बेरोजगारी ये सब बढ़ा है, बेटियों के साथ गलत काम करने वाले का समर्थन किया जा रहा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी लोकतंत्र का उद्घाटन करने जा रहे हैं। हम आपको एक वीडियो क्लिप दिखाते हैं, जरा उस वीडियो क्लिप को आप देखिए कि 11 लाख साधु, छोटी मोटी संख्या नहीं है, 11 लाख साधु उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के वो जाएंगे हरिद्वार और वहां पर मुंडन करवाएंगे। एक साधु मुंडन करवाते हुए भी अपनी बात रख रहा है, वक्तव्य रख रहा है कि 11 लाख साधु आएंगे। जरा सुन लीजिए आप।
तो 11 लाख साधु संत हरिद्वार चलते हुए प्रयागराज आके मुंडन कराएंगे और उसके बाद वो सारे हमारे साथ मिलकर दिल्ली संसद भवन, नए संसद भवन में कूच करेंगे।
तो सुन लिया आपने, 11 लाख साधुओं का जमावड़ा लगने वाला, उन साधुओं की नाराजगी है कि लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, लोकतंत्र की मर्यादा को तार-तार किया जा रहा है। बड़ी कुर्सियों पर ऐसे लोग बैठ गए हैं जो लोकतंत्र की मर्यादा को तार-तार कर रहे हैं। उन्होंने सीधे तौर पर प्रधानमंत्री पर सवाल उठाए। साधु संत महात्मा कहते हैं कि जो भैया बीजेपी का समर्थन करते हैं वो बीजेपी पर सवाल खड़े कर रहे हैं और भगवा चोले को लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं। ये कुछ लोग जो भगवा चोला बिना पढ़े लिखे बिना समझे इसलिए ओढ़ लेते हैं कि उन्हें एक पार्टी का प्रचार करना है, उन्हें एक पार्टी के लिए वोट मांगना है। लेकिन वास्तविक साधु संत जो वाकई में सिद्ध पुरुष है, जैसा गीता में भी कहा गया है कि दुखे से न दुग्ध मेरा सुखे से विगत स्पृहा वितराग भय क्रोध है स्थिर धीर मुनिरुज्यते। तो स्थिर पुरुष, धीर पुरुष जो होते हैं वो समाज के कल्याण के बारे में सोचते हैं और ये समाज कल्याण के बारे में साधु सोच रहा है जिसकी आपने वीडियो क्लिप देखी। सीधे तौर पर कहा है कि गृह मंत्री कौन है, अमित शाह जी के बारे में भी टिप्पणी की है, अमित शाह जी के बेटे जय शाह के बारे में भी टिप्पणी की है, प्रधानमंत्री जी के कार्यों के बारे में टिप्पणी की है, प्रधानमंत्री जी के उद्घाटन के बारे में जो संसद नए संसद में उनका उद्घाटन किया उसके बारे में, राष्ट्रपति को ना बुलाए जाने के बारे में और राष्ट्रपति से उद्घाटन ना कराए जाने के बारे में भी सवाल खड़े किए हैं। और राजदंड जो प्रधानमंत्री जी ने उठाया था उस पर भी सवाल खड़े किए कि अब तो लोकतंत्र नहीं रह गया है।
अब तो राजदंड आ गया है, प्रधानमंत्री जा रहे हैं, तो अब राजतंत्र फिर से आ गया है, लोकतंत्र समाप्त हो रहा है और लोकतंत्र वाकई में समाप्त हो रहा है, ये बात बताने की कोशिश की है। किस तरीके की स्थितियाँ देश में उत्पन्न हो रही है भी बताने की कोशिश साधु संत महात्माओं ने की है। तो अब ये बड़ा आंदोलन कह सकते हैं खड़ा हो रहा है मोदी सरकार के खिलाफ, मोदी के गवर्नमेंट के खिलाफ, क्योंकि मोदी गवर्नमेंट में किस तरह की चीज़ें हो रही हैं अब ये साधु संत महात्मा भी समझने लगे हैं। रामदेव बाबा के सुर भी बदले थे। आपने रामदेव बाबा को सुना था? रामदेव बाबा पहले क्या कहते थे कि कितने पेट्रोल हो जाए, कितना हो जाएगा, इतने किसको वोट दोगे, मतलब डायरेक्टली तो नहीं लेकिन इनडायरेक्टली वो भारतीय जनता पार्टी के मंच पर भी दिखाई देते थे, भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट मांगते हुए दिखाई देते थे। सारा कुछ बाबा रामदेव ने किया, लेकिन रामदेव के सुर अब बदल गए हैं। उन्होंने जो है इस तरीके से आ, मतलब राहुल गांधी के बारे में बोला, राहुल गांधी के समर्थन किया है, तो क्यों बदले सुर, ये आप बड़ा सवाल है। राम राहुल की तारीफ में कसीदे पढ़ रहे हैं, राहुल गांधी की तारीफ कर रहे हैं। देखिए अमर उजाला, देखिए खबर में मैं दिखा दूं आपको कि रामदेव के बदले सुर, राहुल की तारीफ में पड़े कसीदे। सीधे तौर पर लोकसभा चुनाव में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और उपाध्यक्ष राहुल गांधी के खिलाफ हंगामेदार टिप्पणियां कर चुके योग गुरु रामदेव के सुर बदल चुके हैं। शनिवार को एक टीवी चैनल से बातचीत में उन्होंने सोनिया गांधी और राहुल गांधी को लेकर ऐसी बातें कही जिसकी चंद महीनों पहले उम्मीद भी नहीं की जा सकती थी। रामदेव ने कहा कि लोकतंत्र में विपक्ष के नेता बहुत ज़रूरत होती है, विपक्ष ना तो ना हो तो सत्ता निरंकुश हो जाती है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी को राजनीतिक विरासत में मिली है, लेकिन उन्हें विपक्ष का नेतृत्व करना चाहिए। रामदेव जब ये पूछा गया कांग्रेस कहते सोनिया गांधी ही क्यों ना बनी रहे अध्यक्ष जो है, सवाल जवाब में रामदेव ने कहा कि सोनिया गांधी की तबीयत ठीक नहीं रहती, उन्होंने अपने सामने राहुल को नेतृत्व के लिए तैयार कर लिया, इसलिए उन्हें नेतृत्व सौंप देना चाहिए। आप जानिए कि चुनाव के दौरान बाबा रामदेव ने कहा था कि राहुल गांधी दलितों के हनीमून मनाने जाते हैं, जिसके बाद काफी हंगामा हुआ था। बयान के बाद रामदेव के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हुई थी। बाबा रामदेव के सुर बदल रहे हैं और आप देखिए कि बाबाओं के जो संत महात्मा उनके भी सुर बदले बदले दिखाई दे रहे हैं। अपने बदले सुर की सफाई देते हुए रामदेव ने कहा कि युद्ध की भाषा कुछ और होती है और शांति कुछ और। चुनाव एक प्रकार का युद्ध था, इसलिए उस समय वैसी भाषा का प्रयोग किया। मोदी सरकार के कामकाज पर बात करते हुए रामदेव ने कहा कि सरकार की नीतियों से किसानों को नुकसान हुआ तो उसे भी नुकसान उठाना पड़ सकता है। उल्लेखनीय है कि हरियाणा की भाजपा सरकार ने बाबा रामदेव को राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। हरियाणा में उन्हें कैबिनेट मंत्री के पद का दर्जा भी दिया गया। लोकसभा चुनाव में रामदेव ने नरेंद्र मोदी के पक्ष में जमकर प्रचार प्रसार किया था। तो ये भैया बदलाव के सुर हैं जो बदले बदले बाबा रामदेव दिखाई दे रहे हैं। ये ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है, ये संख्या बहुत ज़्यादा है। 11 लाख साधु संत इस बार मुंडन कराएंगे, श्राद्ध करने की बात कर रहे हैं। प्रधानमंत्री जी के बारे में कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी तो है ही नहीं है, प्रधानमंत्री जी को तो हम मानते नहीं, प्रधानमंत्री जी अगर होते तो लोकतंत्र की मर्यादा का ख्याल रखते, लेकिन यहाँ लोकतंत्र की मर्यादा का ख्याल नहीं रखा जा रहा है। बाबा रामदेव के सुर बदल रहे हैं। मतलब आप देख रहे हैं किस तरीके से साधु संत अब इस सब समाज समझने लगा है कि हमने जिस वजह से वोट दिया था, हमने जिस वजह से चीज़ें की थी, जिस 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 वजह से हमने जो है पहल की थी, वो चीज़ें नहीं दिखाई दे रही हैं, ऐसी चीज़ें मतलब गलत वे में दिखाई दे रही हैं। तो इससे पहले भी संतों ने हुंकार भरी थी। यूपी के चुनाव में बीजेपी को सबक सिखाने की बात भी की। देखिए आर्टिकल अमर उजाला का है कि संतों ने भरी हुंकार, कहा यूपी चुनाव में बीजेपी को सिखाएँगे सबक। खंड के गाँव माहोली में यमुना मुक्तिकरण सम्मेलन में संतों ने हुंकार भरते हुए बीजेपी को चेतावनी देते हुए कहा है कि अगर यमुना भक्तों की भावनाओं से खिलवाड़ बंद नहीं किया गया तो यूपी चुनाव में सबक सिखाया जाएगा। ब्रज चौरासी कोस की परिक्रमा के मौके राजधानी ब्रज यात्रा के संचालन बरसाना के संत रमेश बाबा की अगुवाई में सम्मेलन का आयोजन किया गया। सम्मेलन में हजारों की संख्या में मौजूद संत समाज देश विदेश से यात्रा कर रहे हनुमान भक्त, यमुना भक्तों ने हिस्सा लिया। कहा गया कि वर्तमान सरकार भी पिछले यूपीए सरकार की तरह भक्तों को मुक्तिकरण के नाम पर बरगला रही है। मन से ऐलान किया गया कि 17 दिसंबर से निर्णायक लड़ाई लड़ी जाएगी। राजधानी ब्रज यात्रा के संचालन बरसाना निवासी संत रमेश ने कहा, रमेश बाबा ने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार ने यमुना मुक्तिकरण के नाम पर यमुना भक्तों के साथ धोखा किया है। सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा आने वाले यूपी चुनाव में। यमुना किनारे स्थित गाँव मोहाली में उन्होंने ऐलान करते हुए कहा कि यमुना जी को हथनी कुंड से मुक्त कराने के लिए ब्रजभूमि से ही निर्णायक आंदोलन होगा। संत रमेश बाबा ने कहा कि यमुना में बहने वाला जल साधारण जल नहीं है, बल्कि प्रभु कृपा है और जिसने प्रभु की कृपा रोकने की कोशिश की हो वो नष्ट हो गया। उन्होंने कहा कि यमुना जी अपने पुनीत पावन व स्वरूप में अवश्य आएंगी। तो इससे पहले भी आंदोलन हो चुका है, बाबा इससे पहले भी आंदोलन कर चुके हैं और ये बताने और समझाने की कोशिश कर चुके हैं सरकार को कि तुम जो है संतों के बारे में नहीं सोचो। इससे पहले भी संत समाज के लोगों ने विरोध किया था। हमने आपके अयोध्या की तस्वीर दिखाई थी। अयोध्या के संतों ने किस तरह से कहा था कि ये जो है पॉलिटिकल एजेंडा तय किया जाता है, भारतीय जनता पार्टी हिंदू धर्म खतरे में है, फलाना ढिमकाना, इस तरह की कोशिश करके वोट लेने की एक साजिश रची जाती है, लेकिन असल में हकीकत कुछ और होती है। हकीकत से परे होकर ये सब चीज़ें की जाती है। इस तरीके से करना है, आप समझ सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तरीके से बरगलाने की कोशिश की जाती है, किस तरीके से घेरने की कोशिश की जाती है, वोट लेने की कोशिश की जाती है। इसीलिए अब साधु संत समाज जो पढ़ा लिखा वर्ग है, जो शास्त्रार्थ करते हैं, उन लोगों को समझ में आ रहा है कैसे जो है खाली वोट लेने के लिए सब कुछ किया गया और आज लोकतंत्र की मर्यादा को कैसे तार तार किया जा रहा है। इसीलिए 11 लाख साधु अब मुंडन कराएंगे और ये संकल्प लेंगे, आंदोलन करेंगे कि सरकार रिपीट ना हो। इस तरीके की बातें भी साधु संत द्वारा कही जा रही है। तो the live TV अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The live TV, सच सबसे आगे।